हेलो गाइस, आपका स्वागत है एक और नई वीडियो में। सो मैं आपसे माफ़ी चाहता हूँ कि काफ़ी टाइम से मैं वीडियो नहीं डाल पा रहा था, व्लॉग्स भी नहीं आ रहे आ पा रहे थे। तो जो मेरे व्यूअर्स मेरे व्लॉग्स कंसिस्टेंटली देखते हैं उनको बहुत बहुत thank you, thank you so much. और ख़ास तौर से मेरे स्टूडेंट्स जो इतने अच्छे अच्छे प्यारे प्यारे कमेंट्स करते हैं और मेरे व्लॉग्स देखते हैं, उसके लिए thank you. तो अब मैं कंटिन्यू करूँगा वीडियोस के साथ, थोड़ा बिजी चल रहा था किसी काम की वजह से, अब डालेंगे। तो अभी मैंने रिसेंटली kotafactory का ट्रेलर देखा। kotafactory जो स्टूडेंट्स में बड़ा पॉपुलर रहा और जो नीट और जेई के एस्पिरेंट्स हैं उनमें बहुत पॉपुलर पॉपुलर रहा ख़ास तौर से। तो मेरे को भी बहुत ज़्यादा रिलेटेबल लगा और बहुत अच्छा लगा ट्रेलर। नो डाउट ये जो ट्रेलर मैंने देखा kotafactory के सीज़न थ्री का जो ट्रेलर देखा, ये मेरे को बता रहा है कि ये वाला सीज़न थ्री सीज़न वन और सीज़न टू से बेटर होने वाला है। क्यों ऐसा क्यों? क्योंकि उसमें जो थॉट प्रोसेस है ना वो बहुत ही प्यारा है। मैं आपको बताता हूँ, ट्रेलर का जो स्टार्टिंग स्टार्टिंग डायलॉग है उससे ही बात क्लियर होती है कि इसमें क्या होगा। इसका स्टार्टिंग डायलॉग ये है कि सक्सेसफुल प्रिपरेशन को भी सेलिब्रेट करना चाहिए। सक्सेसफुल प्रिपरेशन को भी सेलिब्रेट करना चाहिए। हमारा फोकस क्या रहता है कि भाई हमारा रिजल्ट, कि उसका आईआईटी में सिलेक्शन हो गया उसको सेलिब्रेट करेंगे, वो डॉक्टर बन गया, उसका नीट में सिलेक्शन हो गया उसको सेलिब्रेट करेंगे। पर जिस बंदे ने प्रिपरेशन करी है, मान लो उसका सिलेक्शन नहीं हुआ, ठीक है, वो आते आते रह गया, लेकिन उसने जो प्रिपरेशन करी है, उसने दो साल तीन साल जो प्रिपरेशन करी है उसको सेलिब्रेट क्यों नहीं करना? क्या उसने अपना स्किल सेट नहीं बढ़ाया? क्या उसने अपनी सोचने की शक्ति नहीं बढ़ाई? क्या उसने लाइफ सिचुएशंस को हैंडल करने की शक्ति नहीं बढ़ाई? वो घर से दूर दूर जाता है, घर से दूर जाके कोटा में रहता है, ठीक है, लाइफ लेसन सीखता है, कैसे रहना है, कैसे सिचुएशंस को हैंडल करना है, काफ़ी चीज़ें सीखता है, वो लोगों के बीच में रहता है, ठीक है। पढ़ाई जब वो करता है तो भाई वो पढ़ाई भी कहीं ना कहीं उसके काम आती है, क्योंकि पढ़ाई बेसिकली क्या है कि आप अपने सोचने के स्किल्स को बढ़ा रहे हो, आप अपने सोचने के स्किल्स को बढ़ा रहे हो। तो ऐसा नहीं है कि वो व्यर्थ है। अगर आपका आईआईटी में नहीं हुआ, इसका मतलब ये नहीं है कि आपने वो जो पढ़ाई करी है वो वेस्ट है। आप अपने माइंड में, साइंटिफिकली स्पीकिंग, आप अपने माइंड में नए न्यूरोलॉजिकल कनेक्शंस तैयार करते हो, ठीक है। तो पढ़ाई कभी वेस्ट नहीं जाती साइंटिफिकली। ट्रेलर का दूसरा डायलॉग, दूसरा डायलॉग है जीत की तैयारी नहीं, तैयारी ही जीत है, ठीक है। ये बात शुरू के दो सीजन्स में नहीं बताई गई थी, लेकिन इस सीजन में इसमें गीत, भगवत गीता का एक बहुत ही फेमस श्लोक मेरे को याद आ रहा है, वो है कर्मण्येवाधिकारस्ते वाला, उसमें भी बात करेंगे, लेकिन अभी इस डायलॉग पे फोकस करिए। जी, जीत की तैयारी नहीं, तैयारी ही जीत है। कहने का मतलब यह है, हम हमेशा ये देखते हैं कि हम डेस्टिनेशन पर पहुंच रहे हैं नहीं। अगर आप अपना पूरा फोकस, अपना ध्यान डेस्टिनेशन पर लगा दोगे तो जर्नी को कैसे एंजॉय करोगे?
जर्नी को एंजॉय करना is is most important. Journey को एंजॉय करना है, ठीक है। डेस्टिनेशन पे तो आप पहुंच जाओगे, लेकिन जो अभी प्रेजेंट में है, फिलहाल में आप फ्यूचर की सोच के चलोगे तो आप प्रेजेंट को कैसे जियोगे, ठीक है। तो अभी जो चल रहा है, जो आप पढ़ रहे हो at the moment, at present class में अगर चल रहा है, फॉर एग्जाम्पल चल रहा है moving charge and magnetism, moving charge and magnetism चल रहा है, अच्छा, तो आपका पूरा फोकस अगर क्लास में है, आप उस चीज़ को एंजॉय कर रहे हो, आप उस चीज़ का मज़ा ले रहे हो कि यार अच्छा, मतलब एक करंट अगर किसी तार में से करंट पास हो रहा है तो उसके चार्ज मैग्नेटिक फील्ड पैदा हो रही है जो किसी चार्ज पर फोर्स लगा रही है, चलते हुए चार्ज पर फोर्स लगा रही है। ये चीज़ आपको एक्साइट कर रही है, ये चीज़ आपके अंदर एक एंथुजियाज्म, एक क्यूरियोसिटी डेवलप कर रही है और आपको मज़ा आ रहा है पढ़ने में, है ना। तो यार वो चीज़ होती है। कहने का मतलब यह है कि आप अपनी जर्नी को एंजॉय कर रहे हो, आप अपनी प्रिपरेशन के मज़े ले रहे हो। आप खुद ही एक, दो चीज़, दो मैं स्टूडेंट्स का कंपैरिजन आपको देता हूँ। एक स्टूडेंट है, ठीक है, वो बहुत होशियार है, बहुत होशियार, तो वो प्रिपरेशन कर रहा है, उसके दिमाग में बस ये है कि मेरे को आईआईटी क्लियर करना है, आईआईटी क्लियर करना है, मेरे को आईआईटी में जाना है। एक दूसरा स्टूडेंट है, रेंचो जैसा है, बिल्कुल रेंचो जैसा, उसका थॉट प्रोसेस क्या है, जो क्लास में पढ़ा रहे हैं वो उसको एंजॉय कर रहा है, ठीक है, उसे इससे मतलब नहीं है कि यार मेरा आईआईटी में सिलेक्शन होगा या नहीं, वो तो क्लास में इसलिए आया कि उसको मज़ा आ रहा है पढ़ने में, उसका शौक है फिजिक्स, ठीक है, उसे मज़ा आ रहा है, इस तरीके से वो अपनी प्रिपरेशन कर रहा है। उसका आईआईटी में सिलेक्शन नहीं भी होता, लेकिन उसने जो अपनी प्रिपरेशन करी है ना, उसने उस प्रिपरेशन को जिया है, उसने उस प्रिपरेशन को एंजॉय करा है। तो यार मेन मोटिव क्या है? एंजॉय करना। और जिस इंसान का मेंटल लेवल या फिर मेंटल स्टेटस इस इस हद तक होता है ना, जब इसे फ़र्क नहीं पड़ता कि आ, अगर कुछ बुरा हो गया तो क्या होगा, और अगर कुछ अच्छा मिल गया तो बहुत ज़्यादा खुशी। Who who stays in the state of neutrality, neutral जो रहता है ना, न्यूट्रल, वो बंदे सक्सेसफुल होते ही होते हैं, लाइफ में सक्सेसफुल हो जाते हैं, जिन्हें फ़र्क नहीं पड़ता यार अगर ये मेरे साथ हो गया तो क्या होगा, और अगर बहुत कुछ मिल गया तो बौखला से जाना, जैसे अगर फेम फेमस हो जाते हैं कुछ लोग, बौखला जाते हैं। The person who stays neutral become successful. तो ये डायलॉग मेरे को बहुत पसंद आया, जीत की तैयारी नहीं, तैयारी ही जीत है। तीसरा डायलॉग, तो जीतू भैया से कोई सवाल करता है तो उसमें जीतू भैया बोलते हैं कि इनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बहुत बड़ी चीज़ है, जीतू सर नहीं ले पाएंगे। तो इसका भाई ये पता चलता है कि स्टूडेंट्स का एक इमोशनल साइड, एक साइकोलॉजिकल साइड होता है, वो घर से दूर निकल के आते हैं कि, और वहाँ पे कोई फैमिली सपोर्ट नहीं है, ठीक है, इमोशनल ब्रेकडाउन्स होते हैं, ब्रेकअप्स होते हैं, जो टीनेजर्स हैं भाई, टीन टीन्स हैं, तो इन्फैचुएशन होता है, ठीक है, तो इन चीज़ों को हैंडल करने के लिए कोई तो होना चाहिए। तो अपनी इमोशनल स्टेट किसके साथ शेयर करेंगे? इनफैक्ट मैं देख रहा था कि अभी वैकेंसी निकली थी एलन और जो और भी कोचिंग इंस्टीट्यूट्स हैं कोटा में, काउंसलर्स की वैकेंसी निकली थी। काउंसलर क्या होता है? काउंसलर होता है जो मान लो कोई स्टूडेंट किसी ट्रॉमा से या किसी मेंटल डिसऑर्डर से गुजर रहा है, फॉर एग्जांपल डिप्रेशन या एंग्जाइटी या ओसीडी वगैरह, तो उसको ट्रीट करने के लिए काउंसलर्स होते हैं। Counsellors are basically psychologist, okay. तो वो ट्रीट करते हैं थ्रू वेरियस थेरेपीज। तो उसकी वैकेंसी निकली थी। ये अब ये अब ये फैसिलिटी आने लगी है कोटा में भी, लेकिन पहले ये फैसिलिटी नहीं थी, इतने काउंसलर वगैरह वहाँ पर नहीं हुआ करते थे। तो स्टूडेंट्स को चाहिए होता था कि यार हम अपना इमोशनल साइड किसके साथ शेयर करें, अपनी बातें किसके साथ शेयर करें, टीचर्स तो वहाँ पर बहुत सारे हैं। तो इसलिए जीत उसमें कहा गया है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी जीतू सर नहीं, जीतू भैया लेंगे, ठीक है, ताकि वो अपनी चीज़ें भी शेयर कर सके आ, उनके साथ। चौथा डायलॉग जो मुझे बड़ा पसंद आया जीतू भैया का वो ये था कि मेरे लिए हर स्टूडेंट मैटर करता है, चाहे वो मुझे रैंक ला कर दे या ना दे। मैं आपको बताता हूँ होता क्या है। kotafactory, भाई नाम से पता चल रहा है kotafactory, कुछ नहीं हो रहा है, मतलब मास प्रोडक्शन हो रहा है किसी प्रोडक्ट का, ये पता चलता है ना। kotafactory, फैक्ट्री से क्या आता है, कुछ मास प्रोडक्शन हो रहा है किसी प्रोडक्ट का। तो इसमें होता ही है भाई, आप देखो कि एक कंपनी चलती कैसे है। अब एक स्टूडेंट ने वहाँ पे एडमिशन लिया, तो इससे कुछ होता है रैंकर्स, क्या होते हैं रैंकर्स। अब वो रैंकर्स बनते हैं फेस ऑफ द इंस्टीट्यूट, जिनका फोटो बैनर पर लगता है, ठीक है, बैनर पर लग गया। अब जो दूसरे नए स्टूडेंट आएंगे वो उन बच्चों को देख के आएंगे, अच्छा यार इसकी ऑल इंडिया रैंक वन एल एन से आई थी या फिर इससे आई थी, मैं ऐसे ही नाम नहीं लेना चाह रहा, किसी भी इंस्टीट्यूट से आई थी, ठीक है, तो वो उस एडवर्टीजमेंट को देख के उसमें एडमिशन लेंगे। सो, जो रैंकर्स होते हैं वो होते हैं एडवर्टीजमेंट का एक तरीका। ये बात समझ रहे हो, जो रैंकर्स होते हैं वो एडवर्टीजमेंट का एक तरीका होता है कि उन्हें देख के नए स्टूडेंट्स एडमिशन ले हमारे यहाँ, ठीक है। और जो नए स्टूडेंट आके एडमिशन लेते हैं वो होते हैं मनी गिवर्स, ठीक है, वहाँ से मनी एक्सट्रैक्ट करा जाता है, कंपनी चलती है, और जो फेस ऑफ द इंस्टीट्यूट होता है वहाँ से फिर एडवर्टीजमेंट, ये सब, ये मार्केटिंग वगैरह होती है। तो ये है। तो इसमें जीतू भैया ने कहा है कि मेरे लिए हर स्टूडेंट मैटर करता है, चाहे वो मुझे रैंक लाकर दे या ना दे। देखो भाई, इंस्टीट्यूट को भी क्या चाहिए, रैंक्स चाहिए, ठीक है, हमें रैंक्स चाहिए, ये उनका मोटो रहता है। Honestly it's a brutal truth जो मैं बता रहा हूँ भाई, ये चीज़ है तो है, ठीक है। स्टूडेंट पे इतना ध्यान, इतना फोकस नहीं जाता है जितना रैंक पर जा, जाता है। ये वैसे ब्रूटल ट्रूथ है, इसको आप भी नेग्लेक्ट नहीं कर सकते। तो इसमें जब उन्होंने कहा मेरे लिए हर स्टूडेंट मैटर करता है, तो इससे ये बात पता चलती है कि जीतू भैया का जो माइंडसेट है वो ये नहीं है कि मेरे को रैंक, रैंक चाहिए अपने इंस्टीट्यूट के लिए। उनका फोकस स्टूडेंट पर है, स्टूडेंट को तैयार करने पर है, स्टूडेंट को नई चीज़ें एक्सप्लोर कराने में है, ठीक है, ना कि रैंक लाने में। तो मोटे-मोटे तौर पर अगर हम इसको, इसको एक नटशेल में बात करूं, मेन फोकस क्या है, don't focus on the results, let it be the by product of preparation.
ये है इसका मेन फोकस या फिर main motto in a nutshell कि आप अपनी तैयारी करें, आप रिजल्ट पर फोकस ना करें। कर्मण्यवाधिकारस्ते माँ फलेषु कदाचन माँ कर्मफल हेतुर्भू ते संगोस्त कर्मणि। तो भाई हमारे भगवत गीता में तो बहुत पहले से ही बात कहते आ रहे हैं, लेकिन यार सबको, सबने सुना भी, सबको मतलब भी पता है, लेकिन जीवन में इसको उतारना, इस श्लोक को थोड़ा कठिन हो जाता है। यही है कर्मयोग, इसको कर्मयोग बोला जाता है भगवत गीता में। तो मतलब ये है मेन फोकस, ये क्रस्क है। और एक और चीज़ है, मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ। If you are focusing on result while preparing, मान लो मैं I I T JEE की तैयारी कर रहा हूँ और मेरा फोकस है रिजल्ट पर, ठीक है, कि मेरे को आई I T निकालना है, आई I T निकालना है, तो उस समय जो मैं पढ़ रहा हूँ भाई, उस समय जो पढ़ रहा हूँ, मेरा फोकस वहाँ पे हंड्रेड परसेंट कैसे होगा? मेरा फिफ्टी परसेंट ध्यान तो आई I T की उस पर है, और जो मैं पढ़ रहा हूँ मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म, अच्छा integral B dot D L is equal to, जो भी मैं सॉल्व कर रहा हूँ, मेरा ध्यान वहाँ पे है ही नहीं। मेरा फिफ्टी परसेंट ध्यान तो वहाँ पे डेस्टिनेशन पर। हाँ, तो भाई वही तो मैं कह रहा हूँ, हंड्रेड परसेंट फोकस आपका उस समय आपकी किताब पर होना चाहिए, ना कि फ्यूचर में। You should live in the present, ठीक है। Yesterday is history, future is a mystery, but today is a gift, that is why it is called the present. Bye bye.